खाट, आ, हिरन, ई, पीली, ई, गुलाब, उ, मूली, उ, ग्रिह, री, केला, ए, पैसा, ए, मूल, ओ, नौ का, ओ, नूट, आ की कोई मात्रा नहीं होती, क्योंकि आ सभी व्यंचन में मिला रहता है, र में उ, तथा उ का, और श में री का सयों, यानी मात्रा इस प्रकार लगती है, र, उ, रू, गुरू, र, उ, रू, रूपवती, श, री, श्री, श्रिंगार, वर्ण विच्छेद, शब्दों के स्वरों एवं व्यंजनों को अलग-अलग करना वर्ण विच्छेद केहलाता है, जैसे किताब पाठ में हमने क्या सीखा, जानिए, वर्ण भाषा की सबसे चोटी इकाई है, जिसके टुकडे नहीं हो सकते, वर्ण दू प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन, स्वरों की संख्या ग्यारा होती है, स्वरों का उच्छारण बिना किसी वर्ण की सहायता की किया जाता है, व्यंजनों की संख्या तैतीस होती है, व्यंजनों का उच्छारण करने के लिए स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है, स्मर्ष्व्यंजनों की संख्या 25 होती है अनुस्वार और अनुनासिक को अयोग वाह भी कहते हैं जैसे बंद, बांध, आदे र, रेफ और पदेन होते है